पहली बरसात की भीनी भीनी खुशबू, नारियल पानी की ठंडक तो मसालों का स्वाद, संगीत और कला की अनूठी छाप रखता ये राज्य है केरल। आज बात करेंगे हम केरल के आर्ट की। हालांकि जगह मायने नहीं रखती, लेकिन मैं आपसे जगह का जिक्र इसलिए करती हूँ ताकि हम जान सकें कि इस आर्ट की पहली कपोल कहाँ खिली थी और ये कहाँ पलती बढ़ती है। तो आज बात कराएंगे kalamezhutupattu. हालांकि इस शब्द की लचक मेरी ज़बान में नहीं, लेकिन फिर भी ये आर्ट के बारे में जब आप जानेंगे तो कहेंगे भाई वाह क्या बात है। ये आर्ट फर्श पे किया जाता है। अभी तक हम बात करते आ रहे थे आर्ट कैनवस पर, दीवारों पर, पेपर पर, लेकिन ये आर्ट ठीक रंगोली और अल्पना की तरह फर्श पर गिरा जाता है। इसके अंदर भद्रकाली और अय्यप्पा के मंदिर में जब पूजा अर्चना होती है तो एक खास स्थान का चयन किया जाता है और उसमें इनके उपासकों का वहाँ पर चित्रण किया जाता है। इनके अंदर खास तौर पे सिर्फ 5 रंगों का इस्तेमाल किया जाता है जो पंच महाभूत के प्रतीक हैं। और इस आर्ट के बारे में एक बात और खास, ये शाम के समय किया जाता है। है ना हमारा अमेजिंग इंडिया, जहां भावनाओं को, श्रद्धा को अनेक रंगों में दिए जाते हैं, अनेक रूप में उकेरा जाता है। अगली बार जब आप केरल जाएंगे तो भद्रकाली और अय्यप्पा के मंदिर में तो kalamezhutupattu का जरूर दीदार करके आइएगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अगले शनिवार फिर आपसे मुलाकात होगी। Arttease presented by saveart. Till then, goodbye.